बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं Indian Polity की वीडियो श्रृंखला में। सबसे पहले साथियों, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आज का हमारा जो टॉपिक है साथियों, भारतीय परिषद अधिनियम 1909 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। इससे पहले साथियों, आशा करता हूं इसके पहले की जितने भी वीडियो आपने जरूर देखे होंगे और अगर आपके सिलेबस में जिस एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हो, Indian Polity अगर आपके सिलेबस में है तो साथियों ये श्रृंखला आपके लिए रामबाण साबित होने वाली है, क्योंकि साथियों इसमें हम भारत के संविधान से संबंधित संपूर्ण जानकारी आपको देंगे, जिस जानकारी को हासिल करने के बाद और पीडीएफ को रिवीजन बार-बार करने के बाद आपका चाहे वो किसी भी लेवल का एग्ज़ाम हो, उसमें सफल होने से आपको कोई नहीं रोक सकता, अगर आपने अच्छे से मेहनत की और रिवीजन किया तो। आज साथियों हम polity से संबंधित जो ये वीडियो श्रृंखला हमारी प्रारंभ की है हमने, उसका अगला भाग देखेंगे जिसमें कुछ महत्वपूर्ण जानकारी भी लेंगे। लेकिन साथियों इससे पहले अगर आपको इस प्रकार की जितनी भी यहाँ पर पुस्तकें आप देख पा रहे हो, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट से संबंधित हो, उन सब का रिव्यू हमारे इसी चैनल पर किया गया है। अब साथियों उनको देख करके आप क्या है, इनमें से जितनी भी पुस्तक आपको लगता है कि ये हमारे सिलेबस में है और इस विषय से संबंधित हमें स्टडी मटेरियल चाहिए, तो आप हमें क्या कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो और इस वीडियो में अपने कमेंट करके अपने विचार रख सकते हो, जिससे हम आप तक भारतीय संविधान से यानी Indian Polity से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपको दे सकें। सबसे पहले साथियों आज हम शुरू जो कर रहे हैं भारतीय संविधान यानी Indian Polity का जो अगला हमारा ये भाग है या फिर एपिसोड है, तो इसमें हम जो जानकारी लेंगे वो है भारतीय परिषद अधिनियम 1909 और मार्ले मिंटो सुधार के नाम से किस अधिनियम को जाना जाता है। साथियों अगर इस टाइप का एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। नवंबर 1906 में लॉर्ड कर्जन के स्थान पर लॉर्ड मिंटो को भारत का वायसराय नियुक्त किया गया और जॉन जो मार्ले थे उनको क्या है साथियों यहाँ पर भारत के राज्य सचिव बनाए गए। अब साथियों आपसे पूछा जा सकता है कि उस समय ये जो मार्ले मिंटो जिसे कहते हैं हम, ये मार्ले कौन थे? भारत में राज्य सचिव थे। और लॉर्ड मिंटो कौन थे? वो थे साथियों लॉर्ड कर्जन के स्थान पर वायसराय भारत में। तो ये साथियों आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी है। मार्लो जो था, मार्ले मिंटो का व्यक्तित्व उदार था। वे भारत में प्रशासनिक सुधारों के समर्थक थे। वो ये चाहते थे कि भारतीयों का शोषण आप इस प्रकार से मत कीजिए, ये भी तो एक इंसान है और इनको भी कुछ अधिकार मिलने चाहिए। तो इस प्रकार से क्या है साथियों, उन्होंने यहाँ पर आपने देखा कि भारत के तत्कालिक जो तात्कालिक वायसराय लॉर्ड मिंटो थे वो भी क्या है, मार्ले के विचारों से सहमत थे। यानी साथियों यहाँ पर दोनों जो थे, यहाँ पर एक तो वायसराय और दूसरा भारत का राज्य सचिव, जब दोनों के विचार उदारवादी थे, उदार विचार के थे और भारतीयों से संबंधित अगर इस प्रकार के थे, तो इसका मतलब क्या है, उनके विचारों के अनुसार और भारतीयों की सेहत के लिए ये काफी महत्वपूर्ण था। इन सुधारों के पीछे दो घटनाएं मुख्य थी। अब दो घटनाएं मुख्य कौन-कौन सी थी साथियों, वो भी हम देख लेते हैं यहाँ पर। सबसे पहले भारतीय परिषद अधिनियम 1909 का अगर पहला मामला हम देखें तो अक्टूबर 1906 में आगा खां के नेतृत्व में एक मुस्लिम प्रतिनिधि मंडल लॉर्ड मिंटो से मिला। अब साथियों लॉर्ड मिंटो जो थे उनसे मिलने के लिए आया एक मुस्लिम प्रतिनिधि मंडल और इसका नेतृत्व कर कौन रहे थे साथियों, वो कर रहे थे आगा खां। और कब आया था ये, 1909 में। और इन्होंने इनसे मिलकर एक मांग रखी कि मुसलमानों को पृथक निर्वाचन प्रणाली की सुविधा मिले। यहाँ पर साथियों क्या होता है, जो मुस्लिम लोग हैं उन्होंने अपने विचार रखे कि भाई हमारा जो निर्वाचन है वो हमारा पृथक होना चाहिए, यानी अलग होना चाहिए। ये कब आया था, किस सन में आया था, इसका नेतृत्व कौन कर रहे थे, पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी है। पीडीएफ आप रिवीजन कर लीजिए ताकि आपका एग्जाम में क्वेश्चन गलत न हो अगर पूछा जाए तो। और किस टाइप से क्वेश्चन इससे पूछे जा सकते हैं वो जानकारी मैं तब दूंगा जब वीडियो श्रृंखला कंप्लीट हो जाएगी ये वाली। उस समय एमसीक्यूज polity की वीडियो श्रृंखला प्रारंभ करेंगे उसमें। दूसरे मामले में साथियों क्या हुआ, दूसरे मामले के तहत मुसलमान अपनी जनसंख्या के अनुपात में प्रतिनिधित्व जो था, प्रतिनिधित्व उसकी मांग कर रहे थे। एक नंबर बात, सबसे पहला तो उन्होंने ये कहा कि भाई हमारा निर्वाचन है वो हमारा सेपरेट होना चाहिए, अलग होना चाहिए और जो निर्वाचन होने की प्रणाली है उसको पृथक होना चाहिए। और दूसरी, हमारी जितनी जनसंख्या उसके अनुपात में हमें प्रतिनिधित्व की मांग वो कर रहे थे, तो वो उनकी मांगे थी। अब भारत परिषद अधिनियम 1909 के तहत और महत्वपूर्ण जानकारी क्या है साथियों, इन दोनों मामले जो हमने इससे पहले देखे हैं को देखते हुए भारतीय परिषद अधिनियम 1909 के प्रावधान बनाए गए। जो मांगे यहाँ पर थी उन्हीं मांगों को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने क्या है इस प्रकार के अधिनियम में प्रावधान किए। तो यहाँ पर साथियों केंद्रीय एवं प्रांतीय विधान परिषदों में निर्वाचित सदस्यों की संख्या बढ़ा दिया गया, यानी संख्या को है बढ़ा दिया गया है। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे साथियों प्रांतीय विधान परिषदों में गैर सरकारी ये क्या है बहुमत स्थापित किया गया। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे लेकिन गैर सरकारी सदस्यों में नामांकित एवं बिना चुने हुए जो सदस्य थे उनकी संख्या अधिक थी, क्योंकि जिनकी पकड़ मजबूत थी उनकी संख्या तो अधिक होनी है भाई, ये आपको पता है। वर्तमान समय में भी ऐसा ही होता है और उस समय भी ऐसा ही होता था। और जब से मनुष्य इस पृथ्वी पर समझदार हुआ तब से शायद अगर सही तरीके से आप इतिहास को पढ़ेंगे, हिस्ट्री के जो वीडियो श्रृंखला हम प्रारंभ करेंगे उनमें अच्छे से बताएंगे आपको कि किस समय से मनुष्य की उत्पत्ति इस पृथ्वी पर हुई और उसके बाद से लेकर अब तक के इतिहास को जानेंगे उस श्रृंखला के अंतर्गत, जो कि हिस्ट्री के तहत पढ़ेंगे हम। तो अब polity में फिर से आ जाते हैं साथियों, तो जिसमें निर्वाचित सदस्यों की तुलना में अभी भी उनकी संख्या अधिक ही रही। तो ये साथियों इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी है। यहाँ पर स्थायी, अस्थायी और अतिरिक्त सदस्यों से संबंधित संपूर्ण जानकारी यहाँ पर दी गई है। पृथक निर्वाचक मंडल के बारे में जानकारी दी गई है साथियों। जैसे वर्तमान समय में लोकसभा, राज्यसभा के जो अलग-अलग सदस्य हैं, उसी प्रकार वहां पर उस समय भी क्या है सदस्य अलग-अलग होते थे। जैसे पृथक निर्वाचक मंडल में आप अगर देखेंगे यहाँ पर छह जमींदार, पांच मुस्लिम और दो व्यापारी थे। और उसके बाद में बारह सदस्य जिसमें मुंबई, मद्रास और ये आपके बंगाल। और जो यहाँ पर आप देखेंगे अस्थायी सदस्य कौन थे साथियों, वो थे आपके चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जो कोलकाता में, तो इससे संबंधित दो सदस्य है या फिर इससे संबंधित यहाँ पर वायसराय द्वारा मनोनीत सदस्य है। तो ये पूरी जानकारी आपको इसी पीडीएफ में भी मिल जाएगी रिवीजन करने के लिए। भारत में पहली बार बहुत बड़ा परिवर्तन होता है। क्या होता है साथियों? पृथक निर्वाचन व्यवस्था की शुरुआत की गई। साथ ही दोस्तों यहाँ पर मुसलमानों को प्रतिनिधित्व के मामले में विशेष रियायत मिल गई। उसके बाद आप देखेंगे साथियों, मुसलमानों को केंद्रीय एवं प्रांतीय विधान परिषद में जनसंख्या के अनुपात में अधिक प्रतिनिधि भेजने का अधिकार मिल गया। यानी जो मांग उन्होंने रखी वही मांग इस अधिनियम के द्वारा स्वीकार कर ली गई है। उसके बाद में देखेंगे साथियों, यही एक कारण था जिसके कारण हम लॉर्ड मिंटो को भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक के रूप में जानते हैं इनको। अब साथियों, अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत में सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक किसे मानते हैं या कौन है, तो लॉर्ड मिंटो है। और कब की घटना है ये आप कमेंट करके जरूर बताइए, क्योंकि इससे पहले मैंने आपको बता दिया है। तो यहाँ पर साथियों हम जानकारी लेते हैं, गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी में एक भारतीय सदस्य को नियुक्त करने की व्यवस्था की गई और प्रथम सदस्य सत्येंद्र सिन्हा थे, जिन्हें विधि सदस्य बनाया गया। अब साथियों एक बार क्वेश्चन में पूछ लिया गया था कि विधि सदस्य जो बनाया गया था सबसे पहले प्रथम वो कौन थे, तो वो सत्येंद्र सिन्हा थे। अब साथियों ये इनसे संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी है। और यहाँ पर आप देखेंगे साथियों, इस अधिनियम के द्वारा विधान परिषदों के जो कार्य थे उन कार्यों में वृद्धि हुई, यानी बढ़ोतरी हो गई। इसके माध्यम से उन्हें अवसर मिला कि वे बजट या लोकहित के किसी महत्वपूर्ण विषय पर संकल्प प्रस्ताव करके प्रशासन की नीति पर प्रभाव डाल सके। यानी लोकहित, जनता की भलाई के लिए जो जनहित है उसके लिए यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण कदम उठाए गए थे इस अधिनियम के तहत। उसके बाद में साथियों हम यहाँ पर देख लेते हैं, यदि इस अधिनियम के प्रावधानों पर थोड़ा सा गौर अगर फरमाया जाए या गौर किया जाए तो इससे एक बात का तो हमें पता चलता है कि इसमें खिचड़ी पका रखी थी या पक्का रखी है। अगर दूसरे को दूसरे या कह लो या तीसरे शब्दों में कह लो या किसी भी शब्दों में कह लो, बात एक ही है यहाँ पर कि जो चुनाव पद्धति अपनाई गई है वह इतनी उलझी हुई है कि जनप्रतिनिधित्व प्रणाली एक दोषपूर्ण प्रणाली बन गई। अब साथियों यहाँ पर आप देखिए, खिचड़ी तो पक गई, लेकिन इस खिचड़ी में गुठले पड़ गए। क्यों पड़ गए साथियों? क्योंकि निर्वाचन की जो मुसलमानों ने जो भी मांग रखी थी वो मांग मान ली गई और उसी मांग के चलते यहाँ पर क्या है, धीरे धीरे इसमें फूट पड़ने वाली बात हो गई, या फिर इसको हम दोषपूर्ण प्रणाली कहते हैं या बन गई। जैसे क्या हुआ साथियों, कुछ लोग जो स्थानीय निकायों के जो चुनाव करते थे वे और सदस्य जो चुनाव मंडल का भी चुनाव करते थे वे चुनाव मंडल प्रांतीय परिषदों के सदस्यों को चुनते थे और सुधारों को लागू करते हुए बहुत सी गड़बड़ियां पैदा हो गई, यानी बहुत सारे घपलेबाजी उस समय हो गए। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे जहाँ एक और संसदीय प्रणाली तो दे दी गई लेकिन उत्तरदायित्व नहीं दिया गया, जिससे सरकार विवेकहीन तथा उत्तरदायी प्रक्रिया की आलोचना होने लगी। तो ये साथियों आपने यहाँ पर देखा कि कितनी महत्वपूर्ण जानकारी आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से। आशा करता हूँ साथियों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है साथियों आप दूसरे भाई बहनों तक शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में नई उम्मीद नए जोश के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए और जो पीडीएफ मैं दे रहा हूँ उसको रिवीजन करते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।